आज होगा साल 2014 का दूसरा और आखरी पूर्ण चंद्र ग्रहन हानाकि इस अनोखे नजारे के सर्फ आखरी चरण को ही भारत में देखा जा सकेगा क्योंकि ग्रहन के दोरान जदातर समय चंद्रमा पृत्वी के दूसरी ओर रहेगा विशेशग्यों की माने तो चंद्र ग्रहन भारतिय समय अनुसार दो पहर एक बज कर 43 मिनट पर शुरू होगा जबकि पूर्ण चंद्र ग्रहन तीन बज कर 54 मिनट से शुरू होकर 7 बज कर 5 मिनट पर खत्म होगा लेकिन अधिक्तम ग्रहन 4 बज कर 24 मिनट पर देखा जाएगा और पूर्ण ग्रहन 4 बज कर 54 मिनट पर समाप्थ होगा और चंद्रमा 7 बज कर 4 मिनट पर छाया से बाहर आएगा जानकारी के लिए बता दे ये चंद्र ग्रहन रेवती नक्षत्र और मीन राशी में घटित होगा इस राशी नक्षत्र वालों के साथ गर्भवती महिलाओं को यथा शक्ती जाब और पाठ करना अच्छा रहेगा माना जाता है कि शरत पुर्णिमा के दिन चान की रोशनी शरीर के साथ ही आँखों के लिए भी विशेश लाबकारी है और इस दिन चंद्रमा को नगन आखों से देखा जाए तो आँखों की जोती बढ़ती है इसके साथ ही ये भी मान्यता है कि शरत पुर्णिमा के दिन श्रीक्रिष्ण ने गोपियों के साथ रासलीला की थी और इसे दिन चंद्रमा ने अपनी 16 कलाओं के साथ पृत्वी को प्रकाश मान किया था गोर तलब है कि इस साल का पहला चंद्रग्रहन 15 अपरेल को हुआ था दरसल चंद्रग्रहन पुर्णिमा की रात लगता है जब सूरिय, पृत्वी और चंद्रमा एक सीधी रेखा में आते हैं आपको बता दे इस चंद्रग्रहन को देखने का सबसे अच्छा मौका उत्री अमेरिका के लोगों को मिलेगा हवाईद्वी औस्ट्रेलिया जापान समेत प्रुशांत महसागर के ज़्यादतर हिस्तों में भी पूर्ण चंद्रग्रहन का नजारा दिखेगा यू तो साल का आखरी चंद्रग्रहन कई माईनों में बेहत खास है लेकिन इसकी आज के दिन सबसे बड़ी खासियत ये है कि इस दोरान चंद्रमा में भी आपको सूर्य का अक्स में जराएगा नेक्स नाइन न्यूस के लिए चीनू की रिपोर्ट